हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल ITI GUIDELINE में। मैं हूं RAM VYas YADAV और आज मैं आपको लोग के लिए MCQ क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा हूं, जो कि महामुकाबला का चौथा सीरीज चल रहा है हमारा ये MOCK TEST, जो कि आप लोग को ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा, पाँच से दस सेकंड टाइम दिया जाएगा। क्वेश्चन को और ऑप्शन को पढ़ेंगे। हमें क्वेश्चन और ऑप्शन को पढ़ते पढ़ते आप लोग को आंसर फटाफट कमेंट बॉक्स में दे देना है, जिससे कि आपको अंदाज़ा लगेगा कितना मेरा सही और कितना मेरा गलत है, अभी कितना तैयारी हुआ है और कितना तैयारी करने का भी बाकी है। तो आइए दोस्तों, फटाफट हम लोग को क्वेश्चन की ओर चलते हैं और आजमाते हैं अपने आप को कि कितना हमारा तैयारी अभी तक हुआ है टेक्निकल एग्जाम के लिए। जितने भी टेक्निकल की तैयारी करने वाले विद्यार्थी हैं सभी के लिए बहुत ही लाजवाब और शानदार MOCK TEST महामुकाबला चौथा क्लास आज चौथा सीरीज चल रहा है। तो आइए दोस्तों, बने रहिए, कहीं मत जाइएगा। चैनल पे जो भी विद्यार्थी नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि सारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उसका लाभ ले सके। दोस्तों आइए, आज का पहला क्वेश्चन नंबर और क्वेश्चन का सीरियल नंबर से 164 क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन को और ऑप्शन को बढ़िया तरीके से समझिएगा, तभी आप आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन हमारा है, ध्यान दीजिए कि साइन वार की धातु होती है, साइन वार की धातु होती है nickel steel, high carbon steel, high speed steel, stabilised chromium steel. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? दोस्तों बीच बीच में क्वेश्चन का जो सीरियल नंबर है गैप होगा, उससे कहीं टेंशन मत लीजिएगा। वो कुछ क्वेश्चन में त्रुटि की वजह से उस क्वेश्चन को मैं हटाते गया हूँ और सही तरीके से जो क्वेश्चन है उसको मैं लाते गया हूँ। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा क्या होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी आंसर देंगे। Option number D, stabilised chromium steel, option number D. जिन जिन विद्यार्थियों ने लिया उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर। बाकी विद्यार्थी अपना सुधार करेंगे और याद करेंगे भाई। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ध्यान दीजिए। निम्नलिखित में से किस जिग में बेस प्लेट नहीं होती है? ऑप्शन आपका समझ है, plate jig, latch jig, box jig, trunnion jig. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा plate jig, option number A. आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए भाई, जिससे आपको अंदाजा लगेगा कितना सही और कितना गलत हुआ मेरा प्लेट जिग। और जिनको याद नहीं होगा याद कर लीजिएगा। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन हमारा है कि हेक्सा ब्लेड का साइज लिया जाता है, हेक्सा ब्लेड का साइज लिया जाता है कहाँ से कहाँ तक? ब्लेड के एक सिरे से दूसरे सिरे तक, दोनों पिन होल्स की सेंटर से सेंटर दूरी तक, दोनों पिन होल्स के अंदरूनी सिरों तक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी, दोनों पिन होल्स के सेंटर से सेंटर के दूरी तक, दोनों साइड में जो हमारा होता है आगे पीछे, वहाँ पे एक पिन होल होता है, वहाँ से दोनों का साइज लिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि वाइस के बॉक्स नट की धातु होती है। वाइस के बॉक्स जो बना होता है उसका नट जो होता है कौन सा धातु का बना होता है? ऑप्शन आपका सामने है, mild steel, cast steel, gun metal, alloy steel. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा gun metal. Option number C हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, कूलेंट के लिए सोल्यूबल ऑयल और पानी के अनुपात होता है कितना? वन अनुपात ट्वेंटी, ट्वेंटी अनुपात वन, वन अनुपात टेन, वन अनुपात वन। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा सही विद्यार्थी का फटाफट कमेंट बॉक्स में आना चाहिए, क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा option number A, correct answer right answer भाई वन अनुपात ट्वेंटी रहना चाहिए, ऑप्शन नंबर ए। याद कर लीजिए सही विद्यार्थी, करेक्ट आंसर राइट आंसर वन अनुपात ट्वेंटी। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है कि ड्रिल ग्राइंडिंग करते समय कौन सा एंगल परिवर्तनशील नहीं होता है? Cutting angle, helix angle, lip clearance angle, उपयुक्त सभी। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number B, helix angle, option number B. जिन जिन विद्यार्थियों ने लिया उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि ब्रास एक प्रकार का है, क्या है? Ferrous metal, non ferrous metal, ferrous alloy, non ferrous alloy. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा non ferrous alloy, option number D correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन हमारा है, ध्यान दीजिएगा कि यदि हैमर में हैंडल लूज फिट होता है तब क्या होगा? हैमर निकल सकता है और दुर्घटना का कारण बन सकता है। हैमर झटकों को सहन कर सकता है, हैमर पर स्विंग अधिक होती है, हैमर को अधिक लीवरेज मिलेगा। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए, हैमर निकल सकता है और दुर्घटना का कारण बन सकता है। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा इंस्ट्रूमेंट सरफेस के लिए फ्लैटनेस और स्क्वायरनेस चेक करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, try square, vernier height gauge, slip gauge, bevel gauge. तो क्या राइट आंसर होगा? क्वेश्चन को एक बार और रिपीट कर लीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा इंस्ट्रूमेंट सरफेस की फ्लैटनेस और स्क्वायरनेस चेक करने के लिए किया जाता है, प्रयोग में लाया जाता है? तो ऑप्शन आपका सामने है। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा try square, correct answer right answer, option number A try square का प्रयोग में लाया जाता है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे।
अगला क्वेश्चन हमारा है कि जीआई पाइप पर बाहरी थ्रेड के लिए द्वारा आसानी से काटी जा सकती है। ये हमारा यहाँ पे ब्लैंक जगह है, उसको फिलिंग करना है। जीआई पाइप पर बाहरी थ्रेड ब्लैंक के जगह द्वारा आसानी से काटी जा सकती है। Centre lathe, thread से rollers, tap set, die और डाई स्टॉक। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number B, thread rollers. Correct answer right answer. जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर बी लिया उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर भाई। बाकी विद्यार्थी याद करेंगे। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन हमारा है कि निम्नलिखित में से किस धातु में कार्बन की मात्रा कम होती है? Plain carbon steel, wrought iron, pig iron, cast iron. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number B, wrought iron का करेक्ट आंसर राइट आंसर। निम्नलिखित में से किस धातु में कार्बन की मात्रा कम होती है? तो रॉट आयरन में। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन लंबा है, ऑप्शन लंबा है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, मैं ऊपर नीचे करके दिखाऊंगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। इंजन असेंबली में कनेक्टिंग रॉड के बड़े सिरों को जोड़ने के लिए एंटी फटिंग बोल्टों का प्रयोग क्यों किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है। मोशन के दौरान असेंबली के झटकों को सहन करना, जब असेंबली अल्टरनेटिंग लोड कनेक्ट कंडीशनों में हो तो लोड्स लेना, असेंबली के मूवमेंट के दौरान अच्छी ग्रिप के लिए, असेंबली के पार्ट्स को ढीला होने से बचाना। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? चलिए ऊपर नीचे करके मैं फिर से एक बार दिखा दे रहा हूँ आपको। राइट आंसर हमारा होगा option number B, correct answer right answer. जब असेंबली अल्टरनेटिंग लोड कनेक्शनों कंडीशनों में हो तो लोडर्स लेना, option number B correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन हमारा है कि ऑक्सी एसिटिलीन उपकरण का प्रयोग करने से पहले लीकेज को चेक कर लेना चाहिए। एसिटिलीन कनेक्शन पर किस प्रकार का पानी प्रयोग किया जा सकता है? नमक का पानी, साबुन का पानी, कठोर पानी, ताज़ा पानी। क्या राइट आंसर होगा भाई? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। Option number B correct answer right answer भाई, साबुन का पानी। Option number B correct answer, साबुन के पानी का प्रयोग किया जा सकता है। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन हमारा है कि इंस्ट्रूमेंट के माप लेने वाले फेस पर धूल के कण जमने के कारण आने वाली त्रुटि को कहते हैं क्या? इलास्टिक डिफॉर्मेशन त्रुटि, पैरेलैक्स त्रुटि, कंटेक्ट त्रुटि, रैंडम त्रुटि। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी, कनेक्ट त्रुटि। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर।
चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन हमारा है, क्या है, ध्यान दीजिएगा कि वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर में तेईस डिग्री को कितने वर्नियर डिवीजनों में बांटा जाता है? ऑप्शन आपका सामने है twenty five, twenty, twelve, ten. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number C, correct answer right answer भाई। क्या होगा? Option number C correct answer right answer. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन हमारा है कि मैकेनिकल सरफेस मेजरिंग मशीन के इंडेंटर में प्रयोग किए जाने वाला स्टाइल्स का बना होता है। कौन सा स्टाइल्स का बना होता है? यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स को भरना है। Tool steel, carbide, diamond, cast cast iron. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा, सभी विद्यार्थी का फटाफट आंसर आना चाहिए। क्या राइट आंसर होगा? वो option number C diamond, correct answer right answer भाई। Option number C correct answer right answer. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, क्या बोल रहा है सुनिए। वर्नियर हाइट गेज की स्पेसिफिकेशन क्या है? ऑप्शन आपका सामने है, स्क्राइबर की लंबाई, बेस की ऊंचाई, बीम की चौड़ाई, मेन स्केल ऊंचाई। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर फटाफट आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए फटाफट, जिससे कि आपको अंदाजा लगेगा कितना मेरा सही और कितना गलत हुआ। Option number D main scale की ऊंचाई, option number D correct answer right answer भाई। सभी विद्यार्थी आंसर को याद कर लेंगे और सही तरीके से पढ़ेंगे। क्वेश्चन हमारा अगला है, ध्यान दीजिएगा कि एक सिंगल पॉइंट टूल के द्वारा सेंटर लेथ पर एक बॉल को टर्न करने के लिए निम्नलिखित में से मूवमेंट्स का कौन सा कॉम्बिनेशन प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, कैरेज और कंपाउंड, क्रॉस स्लाइड और कंपाउंड स्लाइड, कैरेज और क्रॉस स्लाइड। अगला ऑप्शन मैं आपको दिखाता हूँ क्या है, कंपाउंड स्लाइड और एप्रेन। तो क्या राइट आंसर होगा? चलिए क्वेश्चन को एक बार फिर से आप लोग पढ़ लीजिए, उसके बाद मैं ऑप्शन को आपको दिखा देता हूँ, जिससे आपको कहीं कोई दिक्कत आंसर देने में नहीं होगा। अब आइए ऑप्शन की ओर, क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर होगा दोस्तों option number B cross slide और compound slide, correct answer right answer भाई। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है यूनिवर्सल, यूनिवर्सल सरफेस गेज के निम्नलिखित पार्ट्स में से कौन सा पार्ट्स डेंटम एज के समानांतर लाइनें खींचने में सहायक होता है? ऑप्शन आपका सामने है, fine adjusting screw, guide pin, vise, rocker arm. तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा option number B guide pin, correct answer right answer भाई। Option number B guide pin correct answer. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन हमारा है कि निम्नलिखित में से किस निम्नलिखित में से किस हैमर का प्रयोग रिवेट की शैंक फैलाकर हेड बनाने के लिए किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, ball peen hammer, cross peen hammer, straight peen hammer, soft hammer. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number A, ball peen hammer. Correct answer right answer भाई। निम्नलिखित में से किस हैमर का प्रयोग रिवेट के शैंक को फैलाकर हेड बनाने के लिए किया जाता है? तो बॉल पेन हैमर का। Option number A correct answer right answer भाई। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन हमारा है कि वेंच वाइस का स्पिंडल घुमाने पर भी मूवेबल जॉ मूव नहीं करता, जिसका कारण है क्या? ऑप्शन आपका सामने है, फिक्स्ड और मूवेबल जॉ अधिक टाइट होना, स्पिंडल के पिन का टूटना, स्प्रिंग कार्य नहीं करता है, स्पिंडल पर चूड़ियाँ कुछ घिसी हुई होना। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा क्या होगा? सही विद्यार्थी को फटाफट आंसर आना चाहिए। क्या राइट आंसर होगा? ऑप्शन नंबर बी, स्पिंडल की पिन का टूटना। करेक्ट आंसर राइट आंसर भाई। बेंच वाइस पर स्पिंडल घुमाने पर मूवेबल जॉ पर मूव नहीं करना, जिसका कारण है स्पिंडल का पिन टूटना। करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है ध्यान दीजिएगा कि फ्लैट चीजल के कटिंग एज पर थोड़ी सी कन्वेक्सिटी होने का कारण क्या है? ऑप्शन आपका सामने है, शार्प कॉर्नरों के कटिंग के लिए, कटिंग एज तक कूलेंट पहुंचाने के लिए, कवर्ड सरफेसों की कटिंग के लिए, कटिंग एज के सिरों को धातु में प्रवेश रोकने के लिए। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर फटाफट सभी विद्यार्थी का आंसर आना चाहिए। क्या राइट आंसर होगा? Option number D correct answer right answer, cutting surface के सिरों का धातु में प्रवेश रोकने के लिए। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर भाई। चलिए वीडियो को फटाफट आप लोग लाइक कर दीजिए। आपका एक लाइक हमारा मोटिवेशन को बढ़ाता है, जिससे कि और आपके लिए बेहतर से बेहतर करने का तकरीब लाते रहता हूं दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, ध्यान से पढ़िएगा और समझिएगा। प्रायः किस स्टैंडर्ड लंबाई वाले हेक्सा ब्लेड का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, सौ एम एम, डेढ़ सौ एम एम, दो सौ एम एम, अढ़ाई सौ एम एम। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर डी अढ़ाई सौ M M. Option number D अढ़ाई सौ एम एम। प्रायः किस स्टैंडर्ड लंबाई वाले हेक्सा ब्लेड का प्रयोग किया जाता है? तो अढ़ाई सौ एम एम वाले का। Option number D correct answer right answer भाई। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन क्या बोल रहा है ध्यान दीजिएगा। मीट्रिक माइक्रोमीटर में कितनी नाप ली जा सकती है? मीट्रिक माइक्रोमीटर में कितनी माप ली जा सकती है? ऑप्शन आपका सामने है, zero point one milli millimetre, zero point one zero one millimetre, zero point zero zero one millimetre, इनमें से कोई नहीं। यानी एम एम से सारा दिया हुआ है, हिंदी में मिलीमीटर दिया हुआ है, एम एम में सारा दिया हुआ भाई। क्या राइट आंसर होगा?
सभी विद्यार्थी फटाफट बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। Option number B, option number B zero point zero one millimetre correct answer, right answer option number B भाई। चलिए इसी के साथ आज का क्लास समाप्त होता है। Thanks for thanks for watching. सभी विद्यार्थी को भाई वीडियो पे जो भी नए विद्यार्थी होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल घंटी को बजा लेंगे, जिससे कि सारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उसका लाभ ले सकें। चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइएगा आज का क्लास mock test कैसा रहा। चलिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।